एक छोटी सी बात में मैंने सारी चीज आपको दी दिया कि लोग मुझे पसंद ना करें मुझसे महपता हूं मैं ही क्यों मेरा परिवार ही क्यों चोखट बदलने के से आता हूं अगर चोखट नहीं बदला गया तो नई जनरेशन कहां से आगे हैं सी कुसी खासी और पून और चुपाय नहीं चुपता है यह तो सामने आही जाएगी ना कि किसको यहां कि नई जनरेशन अगर आगे जाती है तो किसको कितना तकलिफ होती है यह तो आपके सामने आजाए पिता जी हमारे चाचा यह लोग पॉलिटिकल लोग पापा तो इतने पॉलिटिकल रहे नहीं हम और हमें लगा कि जब हमारे लोगों के बीच में हमारी एक्सेप्टेंस है तो क्यों ना उनके साथ कदम से कदम हम टेक्नॉलिजी की बात करते हैं हम साइंस की बात करते हैं हम एडुकेशन की बात करें करें विश्व की सबसे बड़ी युनिवर्सिटी इगनो से सॉल्ट असाइंमेंट्स और गाइडबुक्स प्राप्त करें संपर करें महाकाल कंप्यूटर्स डीएवी पीजी कॉलेज के पास पंच मदीरा मोर से दाहिने सीवान एक छोटी सी बात में मैंने सारी चीज आपको दे दिया कि लोग मुझे पसंद ना करें मुझसे महपता हूं मैं ही क्यों मेरा परिवार ही क्यों चोखट बदलने के से आता हूं अगर चोखट नहीं बदला गया तो नई जनरेशन कहां से आगे असी कुसी खासी और पून औ और चुक पाय नहीं चुपता यह तो सामने आही जाएगी किसको यहां की नई जनरेशन अगर आ आगे जाती है तो किसको कितना तकलीप होती है यह तो आपके सामने आहेगी । एक छोटी सी बात में मैंने सारी चीज आपको दे दिया कि लोग मुझे पसंद ना करें मुझसे महबबत करें इस महबबत और भाईचारे की बात कही जानी ने उसका इतना भव समापन होगा का कभी आयूत आपने सुचा था ये वक्त बताती है जब आप समाज में आते हैं तब आपको पता चलती है कि लोग आपसे महबबत कितना करते हैं और कितना पसंद करते हैं पिछले काभी दिनों से आप सीवान में सक्रिये हैं क्या कोई राजीतिक मैं तो आपको पहुत पहले कह चुका हूँ मैं ही क्यों मेरा परिवार ही क्यों चोखट बदलने के ज़रूरत आप लोग बेहतर जानते हैं कि हमारी अमाम कितनी तुरस्त है तो मेरी सारा मैं ये चाहता हूँ अगर चोखट नहीं बदला गया तो नई जनरेशन कहां से आगे आएगी इसलिए मैं बार बार यही कहता हूँ कि नई जनरेशन के लिए वो पुरानी चोखट बदल दी जाए आप आप बेसक जानते हैं मैंने एक बात कहा था हसी खासी और पून और इक्स छुपाय नहीं चुपता है यह तो सामने आही जाएगी किसको यहां की नई जनरेशन अगर आगे जाती है तो किसको कितना तकलीप होती है यह तो वह आपके सामने आ जाएगी मैं तो कहा मैं ही क्यों अगर शनिह प्रेम इन्लों का रहा तो मुझ में से मैं घुनूंगा इस सीवान की धरती पर कि बहतर हो उसको लाया जाए इसके लिए सबसे विप्यूक्त अगर आपके सबस्पर तुम लगता है कि आप है तो क्या आपकी विद्वारी तय है तो वक्त के उपर निरभर करता है इसको आप सक्रिये हैं तमाम शित्रों में आपका आना जाना है शक्रिये होने का मतलब से यह नहीं है आप रोज हमें लगता है कि आप जब अश्नान करते होंगे तो रोज पूजा करते होंगे मैं ही अपने समाज में अगय है उन लोगों के बीच अपनी वादत कर रहा हूं और पूजा कर रहा हूं हम लोग तो इसके इनाग्रेशन में भी आयते हैं यहां पे और जैसा हम लोगों ने उस समय क्राउट देखा और इस टॉनामेंट के लिए रिस्पॉंस देखा और आज जब इसका एंड हुआ है जो डिजर्विंग टीम थी वहां जीतके गई है और ऐसे टॉनामेंट कितना प्रोटसाहन देते हैं आके बच्चों के लिए यंग्स्टर्स के लिए कि वो जिस भी लेवल पर यहां पर आके खेल सकते हैं रिवार्ड मिलता है रेकेगनीशन मिलता है लोग जाने जाते हैं इन प्लेएर्स को सिवान जानना चालू करता है अगर कोई अच्छा खेलता है यह तो यह हमारे आंकल लोग जगरिया अंकल और इन लोग के तरफ से ए और एक प्रोसान देने की कोशिश करते हैं जिस भी लेवल पर वो दे सकें इन प्लेयर्स को आप तो देख सकते हैं ना कि हमारे यहां बिहार से प्लेयर आने चालू हो गए हैं और वो तब आ रहे हैं जब हमारे पास इंफ्रस्टर्ट्चर नहीं है और ना कि बरावर इंफ्रस्ट्राइब्चर और हमारे खिलाणी हमारे बिहारी युवा अपनी अपनी महनत इज़ट्धत अपने स्ट्रगल को सब कुछ कुछ हैलते हुए भी आगे आके के खेल रहे हैं तो अगर सोचिए कि हम थोड़ा थोड़ा कंट्रिब्यूशन करके अगर अच्छा इंफ्रस्ट्रक्चर दे दें तो हमारा स्टेट कहां होगा तो हमको फ्यूचरिस्टिक चीजों को सोचना है कि हम आगे अपने बच्चों को क्या दे सकते हैं नई ये तो फिर आप बहुत आगे की बात कर रहे हैं हमारे पिता जी हमारे चाचा यह लोग पॉलिटिकल लोग पापा तो इतने पॉलिटिकल रहे नहीं हमारे चाचा ने चुनाव लड़ा हैं यहांसे और हमें लगा कि जब हमारे लोगों के बीच में हमारी acceptance है तो क्यों ना उनके साथ कदम से कदम हम चलें और देखें कि लोगों का हमारे तवर्ट्स प्यार क्या है और जिस भी लेवल पे हम उनको प्रमोट कर पाएं, मदद कर पाएं, वो करने की कोशिश करते हैं एक दम मैंने तो लास्ट टाइम भी बोला था कि हम लोग पहल करेंगे अपने लेवल पे कि नॉट जस्क्रिकेट क्रिकेटी नहीं हम लोग फुटबॉल भी खिलाएं, बैडमिंटन टॉर्नमेंट्स भी और गनाइज कराएं, स्पोर्ट्स एक तरीका है, और भी कही चीज़ें हम लोग करा सकते हैं आप जनलिस्ट लोग हैं, हम लोग अगर डिबेट करा सकते हैं, एक अच्छे लेवल पे एलोकुशन करा सकते हैं, सिक्षित बच्छों के बीच में, तो उससे क्या है हमारे जो सरकारी स्कूल के बच्चे हैं, अगर हम उनके लिए कुछ एजुकेशनल जी के कुईज वगर अभी रख सकते हैं, तो उनको भी अपने जो एजुकेशन और उन्होंने जो पढ़ाई करी है, उसको एक शोकेस करने का मौका मिलेगा उनको, तो इस नो जस स्पोर्ट, हम लोग स्पोर्ट की बात नहीं कर रहे हैं, हम टेक्नोलोजी की बात करते हैं, हम साइंस की बात करते हैं, हम एडुकेशन की बात करते हैं, क्योंकि एक बहुत बढ़िया सेंग है कि पढ़ेगा भारत तभी तो बढ़ेगा भारत.